Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम nagpuri loksangeet में जो डमकच है उससे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और इसमें हम कुल 30 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, यानी कि डमकच राग से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सारे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। इसके बाद अगर इतना सा कर लेते हैं तो आपका डमकच से कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा। और ये सारा क्वेश्चन जो है चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज में डाल दिया गया है और बहुत से लोग टेस्ट सीरीज में जुड़ भी रहे हैं चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज में और बहुत पसंद भी कर रहे हैं। तो जो लोग अभी तक चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज में नहीं जुड़े हैं वो जल्दी से चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज में जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पर हम इसी तरह से डमकच, फगुआ, उदासी, अंगनई सबका एक एक चैप्टर का क्वेश्चन डालेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, बियाह शादी कर सु अवसर पर कौन तरह का राग कर प्रधानता नागपुरी में देखल जाएला। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि विवाह और शादी के शुभ अवसर पर किस तरह का राग का प्रधानता नागपुरी में देखा जाता है। तो इस तरह से क्वेश्चन दो तीन बार पूछा है घुमा घुमा के इसी को, या डमकच किस अवसर पर करल जाएला, कौन अवसर पर करल जाएला, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा है, ये भी पूछा गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, विवाह और शादी के शुभ अवसर पर कौन किया जाता है, कौन सा राग का प्रधानता है, तो डमकच का। ये सब पढ़ा चुके हैं डमकच, फगुआ, उदासी प्लेलिस्ट में nagpuri loksangeet में जाकर पढ़ सकते हैं। देवठान एकादशी से लेकर आषाढ़ द्वितीय यानी कि रथ यात्रा तक कौन तरह का राग गावे परंपरा हमारे समाज में है। तो देवठान एकादशी एकादशी से लेकर आषाढ़ द्वितीय यानी कि रथ यात्रा तक कौन सा राग गाने का परंपरा हमारे समाज में है, तो यह डमकच। तो ये समय जो होता है देवठान एकादशी से लेकर आषाढ़ द्वितीय यानी कि रथ यात्रा तक, ये विवाह का सीजन होता है। इसके बाद रथ यात्रा के बाद विवाह का जो है विवाह संपन्न नहीं होता है, यानी कि उसके बाद लोग खेती में, खेती बाड़ी में लग जाते हैं, तो उसके बाद विवाह नहीं होता है। तो विवाह का गीत है, इसलिए ये विवाह का समय है और इसी समय ये, ये लोक संगीत गाया जाता है। डमकच शब्द में कच कर माने का होवेला, तो डमकच शब्द में कच का माने क्या होता है, तो केस। देखिए ये डमकच नाम ही पड़ा है, डम यानी कि डमरू और कच यानी कि केस। तो डमरू के आकार का केस को बनाते हैं, जिसको नागपुरी में खोपा भी बोलते हैं। गोरिया खोपा बांध रे, करिया करिया केस झूलेला, गोरिया खोपा बांध रे, इस तरह से नागपुरी लोकगीत है। तो इसमें डमरू का आकार को बाल को पीछे बांधते हैं, तो उसी से ये डमकच नाम इसका पड़ा है। डमकच शब्द में डम कर का माने होवेला, तो डमकच शब्द में डम कर माने क्या होता है, डमरू। सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी डमरू।
जनाना मन कर केस कर खोपा बांधे से कौन नृत्य गीत संबंधित आहे? तो जनाना यानी कि स्त्रियों का केस यानी कि वही बाल का खोपा बांधने से कौन सा नृत्य या गीत संबंधित है या राग संबंधित है? तो ये क्या है? डमकच। सही आंसर होगा डमकच। तो इस तरह से भी प्रश्न पूछेगा। अगला प्रश्न है, ब्याह कर पंद्रह दिन पहले से बर और कन्या कर घर आंगन में गांव कर जनाना मन कौन गीत गावेना? तो विवाह से पंद्रह दिन पहले वर और कन्या घर आंगन में कौन सा गीत गाते हैं, स्त्रियां कौन सा गीत गाती हैं? तो ये है डमकच। सही आंसर क्या हो जाएगा? डमकच। तो ये गिरधारी राम गोंझू जी का बुक में पंद्रह दिन लिखा है और इसी को भुवनेश्वर अनु जी का नागपुरी लोक लोक साहित्य है उसमें सोलह दिन भी लिखा है। ध्यान दीजिएगा, एक जगह सोलह लिखा है और इसमें पंद्रह लिखा है। अगला प्रश्न है, डमकच कैसन राग है क्या? तो डमकच कैसा राग है? तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो जनाना प्रधान यानी कि स्त्री प्रधान ये राग है। डमकच राग में खोड़ा कर उपयोग होवेला, इस शब्द कर का माने आहे? तो डमकच राग में खोड़ा का उपयोग होता है। खोड़ा, खोड़ा किसको कहते हैं? खोड़ा का अर्थ होता है समूह। सही आंसर हो जाएगा समूह। थेचका बजाय बजाय के नाचे गावे कर परंपरा कौन कौन राग में आहे? तो थेचका बजा बजा के गाया जाता है ये डमकच में ही। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी डमकच। अगला प्रश्न है, बैठ के चाहे खड़ा होके कौन गीत एकल चाहे सामूहिक रूप में गावल जाएला? तो देखिए बहुत सारे लोक संगीत है जो कि बैठ के और खड़ा होकर गाया जाता है, लेकिन ये क्वेश्चन बुक में दिया गया है टोटल नागपुरी में, इसलिए हम इसको लिए हैं। तो इसका सही आंसर होगा डमकच। वैसे तो बहुत सारे लोक संगीत है जो इस तरह से गाया जाता है। डमकच गीत में कै दल कर भागीदारी हो सकेला? तो डमकच गीत में कितना दल का भागीदारी हो सकता है? तो तीन दल। सही आंसर होगा तीन दल। डमकच गीत राग में गीत उठावे कर परंपरा के करेला? तो डमकच गीत राग में गीत उठाने का यानी कि शुरुआत करने का परंपरा कौन करता है? तो ये दल का अगुआ, जो दल का होता है अगुआ, वही ये परंपरा को उठाता है। गीत उठाए वाला आदमी गीत कर कौन चरण के एकला गावेला? तो क्या होता है कि गीत उठाने वाला दल का जो अगुआ होता है वह गीत का पहला चरण को गाता है, उसके बाद जितने लोग होते हैं वो शामिल हो जाते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? पहला चरण। अगला प्रश्न, एखरिया डमकच रात के कौन पहर में गावल नाचल जाएला?
तो देखिए डमकच का तीन भेद बतलाया गया है, बहुत सारा बुक में दो भेद भी बतलाया गया है या एक ही बुक में कहीं दो भेद बतलाया है और आगे चल के तीन भेद भी बतलाया है। तो हम मोटा मोटी मान के चलते हैं कि तीन भेद होगा। कौन कौन? एकहरिया, दोहरी और झुमटा। तो एकहरिया जो है रात का पहला पहर में गाया जाता है, ये चढ़नतरी राग में गाया जाता है, याद रखिएगा चढ़नतरी, यानी कि ये इसमें राग जो है धीरे धीरे बढ़ता है। फिर जब दूसरा पहर आ जाता है रात का तो दोहरी डमकच शुरू होता है, उसमें क्या हो जाता है, जो गीत है राग है वो बहुत उत्तेजित हो जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा हो जाता है। फिर तीसरा पहर जब होता है तो झुमटा गाया जाता है, उस समय लोग थक जाते हैं तो राग जो है सो थोड़ा मध्यम पड़ जाता है, धीमा पड़ जाता है, तो लोग क्या करते हैं, थापड़ी बजाने भी लगते हैं, थक जाते हैं। तो इसलिए कभी कभी झुमटा को थपड़ी राग भी कहते हैं। का एखरिया डमकच में ध्रुवपद चाहे टेक कर जरूरत होवेला? तो क्या एखरिया डमकच में ध्रुवपद चाहे टेक का जरूरत होता है? तो हाँ होता है, सही आंसर होगा हाँ। अगला प्रश्न है, डमकच कर गावे के समय कब शुभ है? तो डमकच का गाने का कोई वैसा शुभ समय नहीं है, ये सभी समय गाया जा सकता है। दोहरी डमकच कर गायन समय कौन उचित है के? तो दोहरी डमकच जो है रात का दूसरा पहर ही होगा, इसमें ऑप्शन थोड़ा सा ये दे दिया है, रात का दूसरा पहर से शुरू होता है ये और रात का तीसरा पहर तक जाता है। तो सही आंसर हो जाएगा रात का दूसरा पहर कर बीच में और तीसरा पहर, इस तरह से, या दूसरा पहर रहेगा ऑप्शन में ज़्यादातर, इस तरह से ऑप्शन नहीं रहेगा। जसपुरिया और असमिया कौन राग कर भेद है के? तो ये क्वेश्चन इसका नहीं है डमकच का, ये अंगनाई का भेद है, जसपुरिया असमिया ये सब, ये सब डमकच का भेद नहीं है, तो ये इसका क्वेश्चन नहीं है डमकच का। डमकच में सबसे बगरा विविधता और विलक्षणता तो कौन राग में मिलेला? तो ये किस में मिलता है? ये मिलता है झुमटा में। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखेंगे, कौन नागपुरी राग गीत में जनाना मनक एकाधिकार है? तो कौन नागपुरी गीत है जिसमें स्त्रियों का एकाधिकार है? तो कौन सा गीत है? डमकच। इसको बहुत जगह जो है पुरुषों को देखने का भी महान मनाही रहता है। ये डमकच जहाँ पर किया जाता है, नृत्य किया जाता है, तो ये थोड़ा अश्लील भाव में रहता है, तो बहुत जगह इसको पुरुषों का देखने का भी मनाही रहता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? डमकच। नागपुरी डमकच गीत का कै ठो राग भेद आ है? तो मैंने अभी बताया कि डमकच गीत का तीन भेद है, बहुत जगह दो लिखता है, एक एकहरिया और दोहरी, यही दो लिखता है, लेकिन बहुत जगह एकहरिया, दोहरी और झुमटा तीनों लिखता है, तो तीनों मान के चलते हैं, सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, एकहरिया और दोहरी डमकच कर तुलना में कौन गीत झट झट गावल जाएला?
तो एखरिया और दोहरी डमकच की तुलना में जो है झुमटा जो है जल्दी जल्दी गाया जाता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी झुमटा। अगला प्रश्न है, एखरिया दोहरी और झुमटा केकर भेद मानल जाएला? तो एखरिया दोहरी और झुमटा किसका भेद हो गया? तो ये डमकच का हो गया। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, एखरिया डमकच कर कै ठो भेद उपभेद आहे? तो एखरिया डमकच का कितना भेद है और उपभेद है? तो तीन, तीन भेद उपभेद है एखरिया डमकच का। इतना डीप में क्वेश्चन नहीं पूछेगा, लेकिन क्वेश्चन करा रहे हैं तो हम चाह रहे हैं कि सारा क्वेश्चन ही करा दें और ऐप में भी डाल दिए हैं सारा क्वेश्चन ही। दोहरी डमकच कर कैठो भेद आहे? तो दोहरी डमकच के कितने भेद हैं? तो पांच भेद है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, झुमटा एखरिया कर कैठो उपभेद होना? तो झुमटा एखरिया, अब झुमटा का भी एखरिया और दोहरी है, तो एखरिया में कितना होगा? दो ठो, दुई ठो। सही आंसर होगा झुमटा एखरिया में दो उपभेद होते हैं और झुमटा दोहरी का आठ उपभेद होते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखेंगे, कौन तरह का डमकच में विविधता और, अच्छा ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, इसका सही आंसर है झुमटा। अगला प्रश्न है, कौन तरह का राग में स्वर पूरक में, यानी कि किस तरह का राग में स्वर पूरक के रूप में की री, की रे, नी रे, सोना, बुचू, राइलो, साइलो, मैना, ये इन शब्दों का प्रयोग देखा जाता है। तो यही पूछा जा रहा है कि कौन तरह का राग में स्वर पूरक के रूप में की रे, नी रे, सोना, बुचू, राइलो, सालो, मैना, इन शब्दों का प्रयोग देखा जाता है। तो ये डमकच में देखा जाता है, तो इसको याद रखिएगा थोड़ा सा। अगला प्रश्न है, कौआ कोटवारी दैया मैना भंडारी रे, बकुला तो सोना गच के जिम्मेदारी रे। तो देखिए इसमें रे रे आ रहा है, अभी बताए थे कि रे, सोना, बुचू, मैना इस तरह से आता है। देखिए इसमें मैना है, तो ये सब क्या हो जाएगा? देवल गीत कौन राग कर है के? तो क्वेश्चन इस तरह से पूछ देगा, तो क्या हो जाएगा? डमकच राग का। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन बी डमकच। तो यहाँ पर तीसों प्रश्न कंप्लीट हो गया। बहुत से लोग चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज में जुड़ रहे हैं, पहले चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज को लगाइए और कुछ नोट्स चाहिए तो आप चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज खरीद के हमको मेरा व्हाट्सअप नंबर जो है eight four zero nine double zero double six three two में व्हाट्सअप कर दीजिए, वो ऐप से टेस्ट खरीद के। तो वहाँ पर आपको लोक साहित्य का, लोक संगीत का अगर नहीं है आपके पास तो उसका नोट्स भी हम दे देंगे। तो आपको करना क्या है, प्ले स्टोर से जाके ऐप को डाउनलोड करना है स्टडी प्री क्वेश्चन, और वहाँ जाइएगा तो देखिएगा कि लिखा हुआ है Nagpuri chapter wise test series for JSSC CGL and other graduate level, और उसमें चार हज़ार प्रश्न लिखा हुआ है। तो बस उसको वहीं से खरीद लेना है और उसको लगाना स्टार्ट कर देना है।
जैसे कि संज्ञा पढ़ें तो जाके वहाँ संज्ञा का टेस्ट लगा दिए, वहीं पर हम पीडीएफ भी उपलब्ध करा देंगे, तो सारा क्वेश्चन उसमें आपका जो है कवर हो जाएगा। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.